नमस्कार दोस्तों, JP Stenography यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। ये dictation 100 शब्द प्रति मिनट का होगा, जो कि 6 मिनट तक बोला जाएगा। दैनिक भास्कर से लिया गया है। 10 सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन भी ऑन कर दें ताकि आपको नए नए डिक्टेशनों की नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहे। स्टार्ट। उन दिनों माँ की नज़रें किसी रिमोट कंट्रोल जैसी होती थी। क्या आप पहली लाइन पढ़कर चौंक गए? कुछ और सोचने से पहले अपना बचपन याद करें। याद है कैसे माँ अपनी आँखों से ही अनुमति दे देती थी जब आप किसी आवारा कुत्ते को खाने का आखिरी कौर खिलाना चाहते थे। उन्हीं नज़रों से माँ इनकार भी कर देती थी जब कौर गिरा जाता था और कुत्ते के काटने का डर होता था। माँ खाना उठाने पर नाराज़ होती थी और जब आप हाथ धोकर आते थे तो मुस्कुरा भी देती थी। इस दौरान एक शब्द भी नहीं कहा जाता था, लेकिन आप वही करते थे जो माँ चाहती थी। इसलिए मैं कहता हूँ कि माँ की नज़रें आपके सार्वजनिक व्यवहार के लिए बिल्कुल सही रिमोट कंट्रोल हैं। हम बचपन में ही माँ की आँखों को पढ़ने की परीक्षा पास कर लेते थे और नौकरी लगने से पहले ही इसमें पीएचडी हासिल हो जाती थी। फिर हमने ट्रेन से यात्रा करना शुरू किया, जहां यात्री एक दूसरे के सामने बैठते हैं। क्लास कोई भी हो, हम उन्हें देखकर मुस्कुराते हैं। माँ जो खाना रखती हैं उन्हें अनजान सहयात्रियों के साथ साझा करते हैं। हम उनसे पूछते हैं कि ये मेरी माँ ख़ास तौर पर बनाती हैं, क्या आप खाएंगे? हो सकता है वे पहले इनकार कर दें, लेकिन अगले 24 घंटों में वे न सिर्फ अपना खाना भी साझा करने लगते हैं, बल्कि अब तक आप दोनों एक दूसरे के पूरे परिवार के बारे में जानने लगते हैं। हो सकता है कि कुछ बिछड़े संबंध भी मिल जाएं। ज़्यादातर लोग बुजुर्ग यात्रियों की पानी, खाना वगैरह लाने में भी मदद करते हैं। कई बार बच्चों की भी मदद करते हैं। जब हम ऐसे अच्छे काम करते हैं तो सामने वाले व्यक्ति की आँखें बहुत कुछ कहती हैं। वे बिना बोले धन्यवाद देती हैं और कहती हैं, काश मुझे ऐसा ही जिम्मेदार दामाद या बहू मिले। आप उनकी आँखों में ये शब्द पढ़ सकते हैं और फिर उस यात्री को प्रभावित करने के लिए और मेहनत करते हैं। भले ही वह रिश्ता आगे न बढ़े, लेकिन हर यात्रा में हम ऐसा करते हैं क्योंकि हम सहयात्री की आँखों में सराहना देखते हैं और इन नज़रों ने ही हमारे अंदर अच्छा नागरिक बनने या एक अच्छे समाज का हिस्सा बनने की इच्छा जगाई। इससे मेरे मन में विचार आया कि तब क्या हुआ जब हम हवाई यात्रा करने लगे। लोग इतनी क्यों पीने लगे कि बदतमीजी पर उतरने लगे। इस इसके कई कारण हो सकते हैं। हवाई जहाज़ में सीट एक के पीछे एक होती है। कोई भी एक दूसरे की आँखों में नहीं देख पाता, जिन्हें पढ़ने की हमें माँ से ट्रेनिंग मिली है। किसी की नज़र न होने पर हम स्वच्छंद हो जाते हैं। मुझे याद है कि छोटे एयरक्राफ्ट में पहली दो पंक्तियों में यात्री एक दूसरे की तरफ मुँह करके बैठते हैं। ऐसी किसी भी यात्रा में मैंने कोई असहजता महसूस नहीं की। हमारी नज़रें कई बार मिली और हमने चाहा कि हमारा सार्वजनिक व्यवहार अच्छा रहे और उसे सराहा जाए। अगर हम माँ की नज़रों से नियंत्रित होने के आदी रहें तो दूसरों की नज़रें भी हमें नियंत्रित कर सकती हैं, यानी हम उनकी नज़रों के लिए अच्छा व्यवहार कर सकते हैं। फंडा यह है कि अगर हम अब भी नज़रों से नियंत्रित आबादी रहना चाहते हैं तो सुझाव है हवाई जहाज़ में आमने सामने वाली सीटें लगाई जाए। हो सकता है कि आँखों की शर्म हमारे सार्वजनिक व्यवहार को और बेहतर बना दे। आपकी क्या राय है? स्टॉप। दोस्तों, इस डिक्टेशन का पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही ये डिक्टेशन और इसका पीडीएफ दोनों व्हाट्सएप ग्रुप पर भी शेयर किया जाता है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर डिक्टेशन पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you.